नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस प्लेलिस्ट में फाइनली शुरुआत करने जा रहे हैं software testing की। तो software testing I think पूरे software engineering का one of the most important module है और बहुत सारे टाइप्स की टेस्टिंग है। तो मैं आने वाली प्लेलिस्ट के अंदर यहाँ पे एक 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 जितनी भी टाइप है एक एक टाइप कवर करूंगा और हर एक का बेसिक अंडरस्टैंडिंग हम लेके चलेंगे। बट उन सबसे पहले ये वीडियो सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि टेस्टिंग के कुछ basic fundamental terminologies, keyword, basic understanding इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करता हूँ डेफिनेशन की और आइडिया समझिएगा एरर क्या है, फॉल्ट क्या है, बग क्या है, फेलियर क्या है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन कई बार अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीट होते हैं। तो पहले एक बार इन सबको अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एक पूरा फ्लो चार्ट बनाया। क्या? Because of human error there will be a bug or a fault in a code, and if that fault or bug is executed then it becomes a failure. तो रियल लाइफ में आप और मैं क्या शब्द यूज कर रहे हैं उसका मतलब नहीं है, एरर से क्या मतलब होता है। यहाँ पे टेक्निकल बात समझिएगा। स्टेप नंबर वन में ह्यूमन कोई एरर करेगा, हम कोड करेंगे, भाई कोड करते हुए कुछ ना कुछ गड़बड़ तो होगी, तो जो गड़बड़ हम करेंगे उसे हम बोलते हैं यहाँ पे एरर, है ना। तो एरर क्या है? एरर वो है जो ह्यूमन करेगा। स्टेप नंबर टू में उस एरर की वजह से कोई बग या कोई फॉल्ट जो है वो हमारे कोड में आ जाएगा। अब कोड में अगर बग या फॉल्ट है वो उस समय प्रॉब्लम बन जाए जरूरी तो नहीं है, उस समय तो मान लीजिए हमें मिलेगा भी नहीं, होगा क्या, कुछ समय के बाद कोई उस कोड को रन करेगा और अगर आपका ध्यान या अगर आप गलती से हमने वो part of the code run कर दिया जहां पे वो बग या फॉल्ट था, then it will become a failure. तो ह्यूमन करेगा एरर, उस एरर से कोड में आएगा बग या फॉल्ट, और जब वो वाला कोड रन होगा जिसमें बग या फॉल्ट है तो फेलियर होगा। ये फ्लो चार्ट हमें समझना है। अब यहाँ पर टेस्टिंग क्या है, क्या बोले टेस्टिंग क्या है? सो software testing क्या है? It is a process of executing a program. एक प्रोग्राम हम एग्जीक्यूट करेंगे किस लिए? कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए नहीं, with the intention of finding bug और फॉल्ट इन द कोड, ताकि हम कोड में अगर कहीं पे कोई बग या फॉल्ट है जो किसी ह्यूमन एरर की वजह से आया होगा, उसको जब ढूंढने के लिए हम कोड रन करते हैं, उस एग्जीक्यूशन को, उस आइडिया को हम software testing कहते हैं। यहाँ पर दो तीन बातें मैं और थोड़ी सी एड ऑन कर देता हूँ। software testing का जो मेजर ऑब्जेक्टिव है क्या है? पहली बात तो जो कोड है हम चेक कर रहे हैं उसमें बग या फॉल्ट है कि नहीं। एक बात और भी है, ऐसा भी हो सकता है कि आप जो कोड चेक करें उसमें बग या फॉल्ट नहीं हो, लेकिन ये कोड जो हमारा कस्टमर है, जो हमारा क्लाइंट, उसने मांगा ही ना हो। तो हमें ये भी देखना है कि जो कोड है वो एज पर रिक्वायरमेंट बना है कि नहीं। बाद में बात करेंगे जिसको हम वेरिफिकेशन और वैलिडेशन का डिफरेंस कहते हैं। तो software testing में सिर्फ कोड को एग्जीक्यूट करके ये नहीं देखते कि कोड सही चल रहा है कि नहीं। हो सकता है कोड सही चल रहा हो, बट भाई ये कोड मांगा कि भी गया था कि नहीं मांगा गया था, है ना। मांगा गया था कि थ्री का टेबल लिखिए, आप टू का टेबल लिख रहे हैं, भले टू का टेबल सही लिखा है बट नंबर थोड़ी मिलेगा, वो तो थ्री का टेबल बोला गया था। ये वाली प्रॉब्लम है, ठीक है। यहाँ पर टेस्टिंग से हमें ये भी समझ आता है कि जो software हम कस्टमर को डिलीवर करेंगे वो as per prescribed standard quality software होगा कि नहीं होगा।
तो सारी कुछ बेसिक चीज़ें क्वालिटी एश्योरेंस में हमारी मदद करता है। दो तीन बातें जो इस पूरे चैप्टर के अंदर हम ध्यान रखेंगे। देखिए Software Engineering के अंदर प्रॉब्लम क्या है, स्पेसिफिकली टेस्टिंग के अंदर एग्जॉस्टिवली, यानी कि आप कितना भी टेस्टिंग क्यों ना कर लो, कितना पैसा, कितना टाइम, कितनी बड़ी टीम क्यों ना बना लो, क्या हम कभी भी ये बोल सकते हैं क्या कि वेदर इट्स अ हार्डवेयर, यहाँ software की बात कर रहे हैं, ये software हमने हंड्रेड परसेंट टेस्ट कर लिया है और अब इसके अंदर कोई बग या फॉल्ट नहीं होगा, ऐसा तो कभी नहीं बोल पाएंगे, है ना। तो हमारा काम क्या है, हमारा काम ये है कि स्पेस बहुत बड़ा है, काम बहुत ज़्यादा है, कैसे मिनिमम टाइम में minimum effort, minimum number of test cases के साथ इतने स्मार्ट टेस्ट केस हम लिखें कि ज़्यादा से ज़्यादा कंडीशन हम you know check कर पाए और कस्टमर को एक बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट यहाँ पर मिले, है ना। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। उसके अलावा कुछ और बेसिक प्रिंसिपल्स मैंने लिख के रखे हैं, बहुत काम आएंगे, खासकर यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो ध्यान दीजिएगा। First of all, testing must be based on user requirement. ये कुछ गाइडलाइंस है जो मैंने आपको पहले भी बताई कि टेस्टिंग अपने हिसाब से नहीं करनी, हमें साथ साथ देखते रहना एसआरएस रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन में मांगा क्या गया था और हम जो दे रहे हैं उसी के अकॉर्डेंस में दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। Point number one. Point number two, ये याद रखना है कि ऐसा नहीं टेस्टिंग हमेशा चलने वाली है, तो टेस्टिंग का जो पैसा है, जो टाइम है, जो रिसोर्सेज है, सब कुछ लिमिटेड है। उसके बाद हमें समझना है क्या बेस्ट पॉसिबल टेस्टिंग हम कर सकते हैं। It is impossible to check the entire space, मैंने पहले ही आपको बोल दिया हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग आप कभी नहीं कर सकते, तो आपको एफिशिएंटली टेस्टिंग करनी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप टेस्ट कर पाएँ। Testing must start after a proper test plan. हर चीज़ से पहले एक proper planning, strategy, teams, duties वो सब होगी। तो क्या टेस्टिंग उठा के चलो प्रोडक्ट बन गया ऐसी टेस्टिंग शुरू कर देते हैं? कभी कभी ऐसा हो जाता है, तो ऐसा नहीं करना। जिस तरह किसी भी फेज से पहले एक प्रॉपर प्लानिंग हम करते हैं, उसी तरह टेस्टिंग से पहले भी एक प्रॉपर टेस्ट प्लान हमारे पास होना चाहिए। The possibility of existence of more error in a module is directly proportional to the error already being found. कभी-कभी क्या होता है ना, आइडिया समझिए, हमने कोड को टेस्ट करना शुरू किया और हमें दस बारह एरर मिल गए, तो अब हमें ऐसा लगेगा कि अच्छा दस बारह एरर मिल गए ना तो शायद ये हमने टेस्ट कर लिया और अभी जो बचा है वो परफेक्ट होगा। नहीं, अगर किसी कोड में ज़्यादा एरर मिले हैं तो इसका मतलब ये है कि उसमें ज़्यादा एरर हैं। अब हमें उस कोड को और ज़्यादा एग्जॉस्टिवली और ज़्यादा अच्छे से टेस्ट करने की ज़रूरत है, है ना। तो ऐसा नहीं है, फॉर एग्जाम्पल दो कोड है हमारे पास, दोनों को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट टेस्ट किया, पहले में तीन एरर मिले, दूसरे में सात मिले। इसका मतलब ये नहीं जिसमें सात मिले उसमें तीन ही बचे और जिसमें तीन तो उसमें सात मिलेंगे, जिसमें सात मिले उसका मतलब उसमें टोटल नंबर ऑफ एरर ही ज़्यादा है, तो उसको और अच्छे से चेक करना है हमें। यस, ठीक है। Then testing must be done by third party, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब जो चीज़ आप खुद से software लिखा है, अगर आप खुद ही टेस्ट करेंगे तो क्या अपनी लिखी हुई गलतियां ढूंढ पाएंगे? नहीं। तो आमतौर पे इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल कि जो डेवलपर टीम है वो आमतौर पे एक दो स्टेक होल्डर उनके हो सकते हैं, वैसे टेस्टिंग के लिए कोई अदर पर्सन होना चाहिए, अदर टीम होनी चाहिए। Assign best person of the company to the testing. Obviously experience होगा, आपने टेक्नोलॉजी पे काम किया होगा तब तो टेस्ट कर पाएंगे ना, ठीक बात है। Tester Must have a destructive attitude towards the code, but मैं आगे ऐड कर देता हूँ नॉट टुवर्ड्स द कोडर. कभी कभी you know industry में ऐसा होता है कि जो टेस्टर होते हैं और जो डेवलपर होते हैं उनमें आपस में you know जैसे बोलते हैं छत्तीस का आंकड़ा, लड़ाई हो जाती है, क्योंकि वो बार बार कोड लिखेगा, टेस्टर उसकी गलती निकालेगा। तो हमें ध्यान रखना है कि हमारा जो डिस्ट्रक्टिव एटीट्यूड है वो कोडर के लिए नहीं है, वो उस कोड के लिए है। हमें ये देखना कोड में क्या गलती है और एक पॉजिटिव फीडबैक देना कि यार इस तरह की गलतियां बार बार हो रही हैं, और टेस्टर को भी चाहिए जो डेवलपर है वो उसको इस बात को समझाए कि अब इस तरह की मिस्टेक्स आप फ्यूचर में ना करें, है ना। तो very important point, must perform both functional and non functional testing. ये भी इंपॉर्टेंट बात है, आगे बात करेंगे, उसको बोलते हैं लकीर के फकीर होना। फंक्शनल टेस्टिंग वो है जो कॉपी पे लिखी हुई है, जो रिक्वायरमेंट लिखी हुई है, ऐसा चाहिए, ऐसा चाहिए, ऐसा चाहिए। बट ऐसी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जो स्पेसिफिक ना हो, बट आपको देख के समझ आ रहा हो ये कमी अच्छा नहीं लग रहा, इसका ग्राफिक्स अच्छा नहीं है, चेंज होना चाहिए। तो टेस्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ you know functional testing करके रिपोर्ट बनाने की नहीं है, आपको नॉन फंक्शनल टेस्टिंग भी करनी है, है ना। यानी कि उन चीजों का भी ध्यान रखना है जो कॉपी पे नहीं लिखी हुई है, एसआरएस में मेंशन नहीं है। We must give emphasis on automated testing tools, but the final testing must be done by the humans. Again, a very, very important point. तो आजकल, और आजकल क्या पिछले 10-15 साल से जो software इंडस्ट्री का ट्रेंड है ना, टेस्टिंग काफी हद तक ऑटोमेटिक हो चुकी है, ऑटोमेटेड हो चुकी है। बट इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है, है ना, कि हम 100% उन्हीं पे रिलायबल हो जाएं। तो आप टूल्स का इस्तेमाल करिए अपनी टेस्टिंग को और चीप बनाने के लिए और एफिशिएंट बनाने के लिए, लेकिन फाइनल टेस्टिंग आज भी किसी ह्यूमन को ही करनी चाहिए, सो that हम टोटल आइडिया को कंक्लूड कर सकें। तो इस वीडियो में मेरे ख्याल से टेस्टिंग क्या है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग, गाइडलाइंस, ऑब्जेक्टिव्स, वो सब आपको समझ आया होगा। अब आने वाली वीडियोस में, इस यूनिट में, इस you know playlist में अभी वीडियो थोड़ी छोटी-छोटी होने वाली है, बट मैं हर टाइप के लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगा, otherwise that will create a lot of confusion. तो बहुत सारे टाइप्स हैं, एक एक करके वन बाय वन एक एक टाइप के ऊपर वीडियो आती जाएगी। यस, इसी तरह प्यार देते रहिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए, बहुत मोटिवेशन मिलता है आपके कमेंट से, और हम इसी तरह लगातार काम करते रहेंगे। Thank you so much. भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।